प्रदेश की उनतीस लोकसभा सीटों के लिए हमने आज से अपना एक विशेष सेगमेंट शुरू किया है, जिसमें हम हर संसदीय सीट के बारे में आपको जानकारी देंगे। आज बात सीधी जिले की करते हैं। विंध्य अंचल की बोली संस्कृति को अपने में समेटे इस संसदीय सीट पर डालते हैं एक नजर।
बघेलखंड की कैमूर पर्वत श्रृंखला के बीच बसा सीधी madhyapradesh की महत्वपूर्ण संसदीय सीट है। एमपी और madhyapradesh के बीच यह लोकसभा क्षेत्र ऐसा है जिस पर किसी एक पार्टी का वर्चस्व नहीं रहा है। अब तक के लोकसभा चुनाव में बीजेपी और कांग्रेस दोनों के बीच बराबरी का मुकाबला रहा है। हालांकि पिछले लोकसभा चुनाव में यहां पर बीजेपी की रीति पाठक ने जीत दर्ज की। सीधी संसदीय सीट में कुल आठ विधानसभा सीट शामिल हैं। इनमें सीधी जिले की चुरहट, सीधी, सिहावल, चितरंगी विधानसभा सीट शामिल हैं। इसके अलावा सिंगरौली जिले की सिंगरौली, देवसर, धौवनी और शहडोल की व्यवहारी विधानसभा सीट भी इसी लोकसभा सीट का हिस्सा हैं। अगर पार्टी वाइज स्थिति का आकलन किया जाए तो इस संसदीय सीट में शामिल आठ विधानसभा सीटों में से भाजपा सात और कांग्रेस एक सीट पर काबिज है। यही कारण है कि बीजेपी यहां पर काफी मजबूत दिख रही है। जिले के बीजेपी पदाधिकारी मानते हैं कि पिछले पांच साल में केंद्र सरकार द्वारा कराए गए विकास कार्यों का असर चुनाव में देखने को जरूर मिलेगा और मतदाता भाजपा प्रत्याशी रीति पाठक को दोबारा चुनेंगे। वहीं कांग्रेस को अपने पुराने प्रदर्शन पर भरोसा है। पार्टी पदाधिकारी दावा कर रहे हैं कि इस बार के लोकसभा चुनाव में उनकी पार्टी जीत हासिल करेगी।
हमारा अभी जो वचन पत्र बना हुआ था विधानसभा चुनाव से पहले, विधानसभा चुनाव के पहले जो वचन पत्र कांग्रेस ने जारी किया है madhyapradesh में, तो madhyapradesh का चुनाव लोकसभा का भी उसी वचन पत्र के आधार पर लड़ा जाएगा। जिन बिंदुओं को हम वचन पत्र में दिया है उनको पूरी तरह से जनता के बीच लेकर जाएंगे। उसमें से काफी वचन, लगभग अस्सी से ऊपर वचन पूरे हो चुके हैं और उनमें तेजी से कार्य भी चालू है जो अभी अधूरे रह गए।
हमारे पास विकास के मुद्दे हैं। दो चीजें सुरक्षा की दृष्टि से मैंने विकास की दृष्टि से बताया, स्वास्थ्य की दृष्टि से बताया, लगभग ये सभी मुद्दे, इन्हीं सबको लेकर के हम चुनाव में जाएंगे और जनता हमको आशीर्वाद देगी।
अकबर के नवरत्नों में शुमार राजा बीरबल की जन्मस्थली सीधी संसदीय सीट अपनी प्रचुर खनिज संपदा और प्राकृतिक संसाधनों के लिए जानी जाती है। हालांकि विकास बुनियादी पैमानों पर यह इलाका काफी पिछड़ा हुआ है। पिछले पांच साल के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में केंद्र सरकार ने जो विकास कार्य कराए हैं, उनसे यहां के युवा काफी आशान्वित हैं।
आतंकवाद के खिलाफ प्रधानमंत्री मोदी के सख्त रुख की लोग यहां पर तारीफ करते हैं। हालांकि ये भी सत्य है कि बुनियादी सुविधाओं से वंचित ये इलाका अच्छे स्कूल, बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं और युवाओं के लिए रोजगार की चाहत रखता है।
जितनी भी व्यवस्थाएं हैं, जैसे कि डेवलपमेंट हो गया, सड़क हो गई या और चीज़ें हो गई, उन सबको लेकर मैं मतदान करूँगी। जो शिक्षा के स्तर पर जैसे कि टीचर नहीं है तो वहाँ भी व्यवस्था होनी चाहिए और कॉलेज में प्रोफेसर्स होने चाहिए।
लोकसभा चुनाव को लेकर दोनों ही जिलों में राजनीतिक गतिविधियां जोर शोर से चल रही हैं। एक तरफ भाजपा जहां केंद्र सरकार की उपलब्धियों का प्रचार प्रसार कर रही है, वहीं कांग्रेस विकास के स्थानीय मुद्दों पर बीजेपी को घेरने की कोशिश कर रही है। सीधी लोकसभा सीट के लिए आगामी उनतीस अप्रैल को मतदान किया जाना है। जिले में लोकसभा चुनाव के दौरान ज्यादा से ज्यादा मतदान के लिए प्रेरित करने निर्वाचन कार्यालय के तत्वावधान में व्यापक गतिविधियां संचालित की जा रही हैं। मतदान पूरी प्रक्रिया को सुचारू रूप से संचालित करने के लिए जिले में निर्वाचन कर्मचारियों के प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं।
पंद्रह प्रकार की फैसिलिटी जो चुनाव आयोग ने निर्देश दिए हैं वो हम कर रहे हैं। इस चुनाव में जो बहुत महत्वपूर्ण बात है कि इस बार वोटर पर्ची से मतदान नहीं होगा। वोटर पर्ची के साथ साथ बारह अन्य जो डॉक्यूमेंट्स हैं, जिसमें आधार कार्ड भी है, एपिक कार्ड भी है, पासपोर्ट भी है, रोजगार गारंटी का कार्ड भी है और बी पी एल कार्ड भी है, पासबुक भी है, इस प्रकार के बारह कार्ड हैं, उनको ले जाना पड़ेगा। चुनाव आयोग का जो विशेष ध्यान है वो पी डब्ल्यू डी वोटर्स पर है और उन पी डब्ल्यू डी वोटर्स पर हम लोग फोकस कर रहे हैं।
लोकतंत्र के महापर्व लोकसभा चुनाव दो हज़ार उन्नीस को लेकर जहां दोनों पार्टियां जोर शोर से प्रचार प्रसार में लगी हैं, वहीं लोग के अपने स्थानीय मुद्दे भी महत्वपूर्ण हैं। यहां के रहवासी केंद्र सरकार के कदमों की सराहना तो करते हैं, लेकिन वे स्थानीय मुद्दों पर भी जवाब चाहते हैं। समस्याओं और प्राथमिकताओं को दिल में रखे मतदाता उनतीस अप्रैल का इंतजार कर रहे हैं, जब वे एक योग्य, सक्षम और जनाकांक्षाओं को प्रमुखता से उठाने वाले प्रतिनिधि के लिए मतदान करेंगे। सीधी से राजकुमार पटेल के साथ bureau report, D D news, Bhopal.